बचो हम चैप्टर पर रहे हैं The Ashes That Made, Trees, Bloom और हमने पिछले भाग में जाना एक बुढ़ी दमपत्ती और उनके पालतु कुत्ते के बारे में और हमने ये भी जाना कि पालतु कुत्ते ने किस प्रकार से उस बुढ़े किसान को दिलवा दिया एक ठेर सोने का चलो जानते हैं कहानी में आगे क्या हुआ और शुरू करते हैं इस चैप्टर के दूसरे भाग की Thus, in an hour, the old couple were made rich तो बच्चो इस प्रकार से एक ही घंटे में ये जो बुढ़ा दमपत्ती था ना, वो क्या हो गए? वो अमीर हो गए The good souls bought a piece of land अब चूकी ये बुढ़े दमपत्ती कैसे थे बच्चो बहुत दयालू थे, बहुत उदार थे, इसी कारण से ये जो अच्छे लोग थे, good souls मतलब ये जो अच्छे लोग थे They bought a piece of land, उन्होंने जमीन का एक टुकडा खरीदा Made a feast for their friends and gave plentifully to their poor neighbors और फिर उन्होंने एक भोज का आयोजन किया अपने मित्रों के लिए और फिर एकदम plentifully मतलब की प्रचूर मात्रा में अपने गरीब परोसियों को भी धनराशी दी और भोजन का खाना दिया As for the dog, जहातक के कुट्टे की बात है, they petted him till they nearly smothered him with kindness तो बच्चों, जहातक के कुट्टे की बात है, यह जो बुड़ा दमपती था न, इन लोगोंने क्या किया? इन लोगोंने smother किया, यानि की दबा दिया, एकदम प्यार से उस कुट्टे को ऐसे गले लगाया है कि बिलकुल दबाई ही दिया था उन्होंने उस कुट्टे को और फिर कैसे किया? उन्होंने बहुत दयालूता के साथ उस कुट्टे को अपने गले लगा लिया अब बचो उसी गाव में जहां पे बुड़ा दंपती और ये कुट्टा रहता था उसी गाव में रहा करता था एक विकेड ओल्ड मैन और इस वाइफ विकेड मतलब बुरा तो एक बुरा आदमी और उसकी पत्मी रहते थे not a bit sensitive and kind अब ये जो बुड़ा आदमी और उसकी पत्मी थे ना ये जो बुरे बुड़े आदमी और उसकी पत्मी थे ये बिलकुल भी समवेधन शील और दयालू नहीं थे who had always kicked and scolded all dogs whenever they passed their house और ये जो बुड़ी दंपती थे वो क्या करते थे वो लात मारते थे और डाटते थे सारे कुत्तों को जब भी कोई कुत्ता उनके घर के आसपास से गुजरता था तो बचो यहाँ पे हमने क्या क्या शब पड़े हैं देखो रिवाइस करते हैं सबसे पहला है feast यालि की दावत फिर है plentifully मतलब प्रचूर मात्रा में smothered मतलब दबा दिया kindness मतलब डयालूता wicked मतलब बुरा sensitive मतलब समवेधन शील या फिर भावुक hearing of their neighbors good luck they coax the dog into their garden तो बचो अब ये वाले जो बुरा दमपती था ना बुरा जोड़ा था बुढ़े लोगों का उन लोगों ने सुना भई कि उनके पडोसियों का बहुत अच्छी सी किसमत चमक गई है तो ये सुनके उन्होंने coax किया मतलब फुसलाया उस अच्छे वाले बुढ़े दमपती के कुत्ते को और फिर फुसला के ले आये अपने बगीचे में and set before him bits of fish and other denties और फिर उस कुत्ते के आगे मचली और बाकी स्वादश्ट भोजन जो था वो रखा hoping he would find treasure for them अब बच्छो क्यों कि या इस बुरे वाले बुरे दमपती ने ऐसा क्योंकि वो आशा कर रहे थे कि वो जो कुत्ता था वो ढून के देगा खजाना उनके लिए भी but the dog being afraid of the cruel pair would neither eat nor move पर ये जो कुत्ता था ना बच्छो जो की भैभी था डरा हुआ था इस कुरूर जोडे से वो ना तो खाता था ना वो हिलता था then they dragged him out of the doors taking a spade and hoe with them उसके बाद उन्होंने क्या किया जानते हो उसके बाद में उस बुरे बुरे दमपती ने घसीटा उस कुत्ते को दर्वाजी के बाहर और अपने हाथ में लिया एक फावडा और एक कुदाली बच्छो क्या करेंगे वो बुरे वाले बुरे दमपती उस कुत्ते के साथ अभी जानेंगे पहले क्या करेंगे हम मेनिंग जिवाइस करेंगे तो देखिए किग यानि की लात मारी फिर है स्कोल्ड़े मतलब फटकारना कोच्ट मतलब फुसलाया दैंटी मतलब स्वाधिष्ट खाना ट्रेशर मतलब खजाना अफ्रेड मतलब डर्वल मतलब क्रूर पेर यानि की जोडा द्रैग मतलब घसीटा no sooner had the dog got near a pine tree growing in the garden then he began to paw and scratch the ground as if a mighty treasure lay beneath तो बच्चो वो कुत्ते को घसीट के दरवाजे के बाहर ले आये थे ना वो बुरे वाले बुरे दमपती तो जैसे ही कुत्ता पास में आया एक pine tree के बच्चो एक प्रकार का पेर होता है पाइन का तो जैसे ही वो कुत्ता पास में आया उस पेड के जो की उग रहा था ग्रो कर रहा था मतलब उग रहा था बगीचे में तब उस कुत्ते ने आरंब किया अपने पैर से scratch करना, खरोचना जमीन को, और इस प्रकार से वो कुट्टा खरोच रहा था बच्चों, जैसे कि एक बहुत बड़ा खजाना उस जमीन की नीचे दबा हुआ हो quick wife, hand me the spade and hoe, cried the greedy old fool as he danced with joy तो बच्चों वो जो बूढ़ा था ना जो बहुत जादा greedy था लालची था, वो क्या करने लगा कुट्टे की ऐसी हरकत देखते हुए आनन से नाचने लगा और उसने फिर अपनी पत्नी को कहा कि जल्दी करो पत्नी मेरे को spade यानि की फावडा और कुदाली दे दो then the covetous old fellow और उसके बाद जो लालची बुढ़ा व्यक्ती था fellow मतलब व्यक्ती तो जो लालची बुढ़ा व्यक्ती था with a spade फावडे के साथ में and the old crone old crone मतलब crone क्या होता है बच्चो crone मतलब बुढिया तो क्या हुआ वो बुरा लालची बुढ़ा आदमी और वो बुढ़ी औरत फावडे और कुदाली के साथ में began to dig उन्होंने खोदना शुरू किया but there was nothing पर वहाँ पे तो कुछ नहीं था तो बच्चो यहाँ पे देखते हैं क्या-क्या मीनिंग्स हमने पड़े हैं पहला है mighty यानि की विशाल greedy मतलब लाल्ची danced यानि नाचा joy मतलब अनन्द covetous मतलब लाल्ची या फिर लोभी fellow मतलब व्यक्ती crown मतलब बुढ़िया या फिर बुढ़ी औरत dig मतलब खोदा तो बच्चो वहाँ पे कुछ नहीं था but पर a dead kitten यानि कि उस जमीन के नीचे खजाना नहीं था पर था a dead यानि कि मृत या फिर मरा हुआ kitten बिल्ली का बच्चा the smell of which made them drop their tools and shut their noses और बच्चो वो मरा हुए बच्चे से इत्ती बुरी smell आ रही थी इत्ती बुरी गंद आ रही थी कि उसकी गंद से ही उस बुरे ये वाले जो बुरे दबपती थी ये तो बुरे थे जो पड़ोस में रहते थे तो इसी कारण से वो बहुत जादा आग बबूला हो गए बहुत जादा क्रोधित हो गए उस गुद्धे पर उस बुरे आदमी ने क्या किया जानते हो उस बुरे आदमी ने उस कुद्धे को लात मारी और उसको इतना मारा इतना मारा कि वो कुद्धा मर गया और ये जो मारने का काम उस बुरे आदमी ने किया था ना उसका ये जो कार्य था मारने का वो समाप किया उसकी पत्नी ने by nearly लगभग chopping off his head उस कुत्ते के सर को लगभग काट कर with the sharp hoe तीखी कुदाली से they then flung him into the hole and heap the earth over his carcass और उसके बाद उस बुरे वाले बुडे दमपत्ती ने पतक दिया उस कुत्ते के शव को छेद में जो उन्होंने गड़ा किया था ना उस में और धेर लगा दिया मिट्टी का उस कुत्ते के शव पर तो बच्चों यहाँ पर देखते हैं क्या-क्या हमने meanings पड़े हैं सबसे पहला है डेड डेड मतलब मरा हुआ किटन मतलब बिल्ली का बच्चा स्मेल मतलब गंध फ्यूरियस मतलब अत्यधिक गुस्सा फिनिश्ड मतलब समाक किया नीरली मतलब लगभग फ्लंग यानि की पटक दिया हीप्ट मतलब धेर लगा दिया और कारकस क्या होता है शव तो बच्चों उस जो प्यारा सा अच्छा सा कुत्ता था उस अच्छे से बुढ़े दमपति का उसको मार दिया है बुरे पडोसियों ने क्यों मार दिया भई वो तो लालच कर रहे थे वो चाते थे कुट्टा उनके लिए भी ख़जाना खोद के दे पर कुट्टे न ऐसा नहीं किया इस कारण से इस बुरे बुढ़े दमपति ने म मार दिया उस कुट्ते को अब आगे क्या हुआ कहानी में जानेंगे हम अगले वीडियो में बने रहना मेरे साथ मिलते हैं अगले वीडियो में